अस्सलाम वालेकुम, Mohammad Nadeem information and amusement hub से pdf. जी व्यूअर्स, आज की मेरी ये वीडियो pdf डॉक्यूमेंट के बारे में है। आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट हो, चाहे वो शनाख्ती कार्ड हो, चाहे वो आपका पासपोर्ट हो, चाहे वो पिक्चर हो, आपने किसी के साथ भी शेयर करना हो तो आपको pdf में कन्वर्ट करना होता है। pdf में कन्वर्ट करके ही आप डॉक्यूमेंट को आगे शेयर करते हैं। pdf में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास Scanner की रिक्वायरमेंट होती है। अमूमन घरों में Scanner नहीं होते, तो Scanner के लिए आपको प्रिंट शॉप पर जाना होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको तरीका बताऊंगा कि किस तरीके से आप आसानी के साथ अपने हैंडसेट से, चाहे वो आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन हो, चाहे वो आपके पास आईफोन है, तो आप अपने मोबाइल सेट से अपना कोई भी डॉक्यूमेंट pdf में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। आपको मेरी ये वीडियो लास्ट तक देखना होगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको तमाम तफसील बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल सेट से अपना कोई भी डॉक्यूमेंट pdf में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। आइए चलते हैं मोबाइल फ़ोन पर और देखते हैं किस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट को आसानी के साथ pdf में कन्वर्ट करके किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। इसके लिए एक application की ज़रूरत होगी। application की डिटेल आपको इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएगी और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।
ये application का मेन पेज है और इसमें आपको सबसे ऊपर डॉक्यूमेंट नज़र आ रहा है और उसके बाद आईडी कार्ड है, उसके बाद बुक है और आईडी फ़ोटो है। ये डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। अगर डॉक्यूमेंट को आपने pdf में कन्वर्ट करना है तो डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपने आईडी कार्ड को कन्वर्ट करना है तो आईडी कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। बुक आपने स्कैन करनी है तो बुक को सिलेक्ट करेंगे और अगर आपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर स्कैन करना है तो फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे। और इसके अलावा ये application, ये मेरे कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो ऑलरेडी मैंने pdf में कन्वर्ट किए हुए हैं। यहाँ पर आपको ये नज़र आ रहा है सबसे नीचे कैमरे की ऑप्शन है और उसके ऊपर गैलरी की ऑप्शन है। अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट जो आपके गैलरी में नहीं है, आपके पास हार्ड कॉपी है, आप उसको कैमरे के थ्रू पिक्चर बनाकर उसको pdf में कन्वर्ट कर सकते हैं। और अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट आपकी गैलरी में, आपके फ़ोन के अंदर है तो आप गैलरी में जाकर उसको बआसानी pdf में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं कैमरे के थ्रू देखते हैं किस तरीके से डॉक्यूमेंट को pdf में बआसानी कन्वर्ट किया जा सकता है। अब मैंने अपने मोबाइल को नॉर्मल मोड पर कर दिया है, क्योंकि लैंडस्केप मोड पर पेपर की सही फ़ोटो नहीं बनेगी, तो इसलिए मुझे नॉर्मल मोड पर करना होगा, क्योंकि पेपर जो है वो लेंथ में है, तो इसलिए आपको भी नॉर्मल मोड पर करना होगा। नॉर्मल मोड पर करने के बाद आपने यहाँ पर कैमरे की ऑप्शन को क्लिक करना है जैसे ही आप कैमरे की ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये मोबाइल पर डॉक्यूमेंट आ जाएगा कैमरे पर। आपने उसको फोकस करना है और उसके बाद यहाँ पर देखें आपके पास एक ऑप्शन आ रही है मल्टीपल पेजेस। मल्टीपल पेजेस को क्लिक करेंगे तो अब ये मल्टीपल बैच ऑन हो जाएगा, यानी कि आप एक या एक दो या दो से ज़्यादा पेजेस को आप स्कैन कर सकते हैं। पहले मैं आपको सिंगल पेज स्कैन करके दिखाता हूँ। इस ऑप्शन को ऑफ कर देते हैं और अब जहाँ से आप पिक्चर बनाएंगे उसके बाद आपके पास ये ऑप्शन आएगी क्रॉप की। आप डॉक्यूमेंट को क्रॉप कर लें। डॉक्यूमेंट आपका प्रॉपर क्रॉप हो गया। ये देखें यहाँ से किसी भी तरीके से आप इसको क्रॉप कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट क्रॉप करने के बाद आप इसको डन कर देंगे और इसको ओरिजिनल शेप पर रखें। यहाँ पर ओरिजिनल है, यहाँ पर मैजिक है और दूसरी फॉर्मेट भी है। आपने इसको ओरिजिनल पर रखना है और उसको सेव कर देना है। इसके बाद आपके पास ऑप्शन पूछेगा pdf में कन्वर्ट करना है, आपने pdf को टिक करना है और सेव कर देना है। तो देखें दोस्तों, आपका डॉक्यूमेंट जो है वो pdf फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है बहुत आसानी के साथ। सिर्फ एक स्टेप है, आपने जो भी आपका डॉक्यूमेंट है उसकी आपने मोबाइल से पिक्चर बनानी है और वो ऑटोमेटिकली pdf फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखें आपका जो डॉक्यूमेंट है इस टाइम pdf फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। पहले ही ऑप्शन आ रही है, यहाँ पर लिखा हुआ है pdf Scanner, आज की डेट है और सबसे आखिर में ब्रैकेट में वन लिखा हुआ है। इट्स मीन कि ये एक पेपर था। इसको अब हम शेयर भी कर सकते हैं, इसको आप रीनेम भी कर सकते हैं और सेव तो ये ऑलरेडी है। आप इसको अगर आप ओपन करें तो ये देखें आपका जो डॉक्यूमेंट है ये कंप्लीट pdf फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। आप इसको कहीं भी शेयर कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको मल्टीपल पेजेस की ऑप्शन बताता हूँ कि मल्टीपल पेजेस आपने किस तरीके से pdf में स्कैन करने हैं। आप कैमरे को ऑन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर मल्टीपल पेजेस को आप एनेबल करेंगे। जब आपका मल्टीपल पेजेस एनेबल हो चुका है, अब आपने पहला पेज सामने रखा है और उसके बाद इसको आप स्कैन करेंगे। ये फर्स्ट पेज हो गया, यहाँ पर आ गया वन। उसके बाद आप दूसरा पेज रखेंगे, मिसाल के तौर पर यह सेकंड पेज है तो इसकी फिर आप स्कैन करेंगे तो यहाँ पर ये लिखा टू आ गया। उसके बाद आपने तीसरा पेज स्कैन करना है तो आप पेज को स्कैन करने के लिए फोकस में लाएंगे और उसके बाद यहाँ पर पिक्चर बनाएंगे। तो ये देखें यहाँ पर तीन पेजेस आ गए हैं और अगर आपके पास तीन पेजेस हैं तो प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आपने इसको प्रेस करना है और उसके बाद ये वन बाय वन आपको क्रॉप करना पड़ेगा। पहले ये लिखा हुआ है वन बाय थ्री, तो ये पहला पेज है जो आपने इसको क्रॉप करना है। उसके बाद आपने इसको डन नहीं करना, आपने एरो की से आगे जाना है। जो सेकंड पेज आ गया, सेकंड पेज को आप प्रॉपर क्रॉप करेंगे। ये सेकंड पेज मैंने क्रॉप कर दिया, अब एरो की को प्रेस किया। उसके बाद ये थर्ड पेज आ गया, थर्ड पेज को भी आपने क्रॉप करना है। और अब आप देखें यहाँ पर एरो की की ऑप्शन ख़त्म हो गई है, अब थ्री बाय थ्री हो गया। इट्स मीन आपके तीनों पेज क्रॉप हो गए हैं। यहाँ पर आप इसको डन कर दें। डन करने के बाद उसी तरीके से ओरिजिनल मोड में रहने दें और सेव ऑल कर दें। सेव ऑल करने का pdf को सिलेक्ट करें और सेव कर दें। आपका डॉक्यूमेंट जो है वो pdf फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। और ये देखें आपका डॉक्यूमेंट pdf फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। ये देखें सबसे ऊपर pdf Scanner, आज की डेट और आगे ब्रैकेट में तीन लिखा हुआ है। इसको आप ओपन करते हैं तो ये देखें यहाँ पर ज़ीरो थ्री लिखा हुआ है, तीन पेजेस हैं। इसको क्लिक करें तो ये वन बाय वन करके ये तीन पेजेस आपके स्कैन हो चुके हैं। ये जो एक ही फाइल क्रिएट हुई है, ये डिफरेंट फाइल नहीं है। आप जब ये तीन पेजेस कहीं को सेंड करेंगे तो उसके पास एक ही फाइल जाएगी तीन पेजेस की। ये अलग-अलग पेपर नहीं होगा, अलग-अलग पेजेस नहीं होंगे, एक ही फाइल में तीनों पेज स्कैन होकर शेयर होंगे। अब दोस्तों देखते हैं कि अगर आपने आईडी कार्ड को स्कैन करना है तो आप आईडी कार्ड की ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो ये देखें आईडी कार्ड की ऑप्शन का मोड आ गया है। और आप देखें इसको सिर्फ और सिर्फ आईडी कार्ड का जो साइज़ है उसके मुताबिक ये इसको कर रहा है। आप इसको यहाँ पर इसको पिक्चर बना लें और ये उसी तरीके से आप इसको क्रॉप करें, डन करें, ओरिजिनल फॉर्म में सेव करें, pdf फॉर्म में सेव करें। नेक्स्ट ऑप्शन बुक की ऑप्शन है। बुक के लिए भी सेम यही है, उसमें भी आपके पास ऑप्शन आ रही है मल्टीपल पेजेस और सिंगल पेजेस। सेम वही तरीका है जिस तरीके से बुक आपने, जिस तरीके से पहला डॉक्यूमेंट आपने स्कैन किया था। और उसके बाद लास्ट में आईडी फ़ोटो है। आईडी फ़ोटो के लिए भी सेम वही प्रोसेस है, उसी स्टेप को आप फॉलो कीजिएगा।
जी व्यूअर्स, तो लास्ट में अब आप देखते हैं कि application को कैसे इंस्टॉल करते हैं। application इंस्टॉल करने का तरीका यह है कि playstore में जाएंगे। playstore में जाने के बाद यहाँ पर आप लिखेंगे pdf, ये pdf Scanner को आप सर्च करेंगे तो आपके पास डिफरेंट एप्लीकेशंस आ जाएंगी।
ये application आप देखें कि PDF Scanner, document scanner की application मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। इस application को आप अपने मोबाइल फ़ोन पर इंस्टॉल कर लें।
उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि मैंने ये वीडियो स्पेशली आपके लिए बनाई है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।